हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ प्रीटी अपने चैनल स्री व्लॉग में मैं आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ तो आईए मैं आज आपको बहुत ही अच्छी हेल्थ ड्रिंक बनाना बताऊंगी जो की बच्चों के लिए है इससे क्या होता है जो बच्चे जिनको भूक नहीं लगती है जो खाना सही समय पे नहीं खाते हैं बच्चे क्योंकि हम तो जानते ही हैं कि बच्चे कितना खाना खाने के लिए बहुत नकरे करते हैं उनके लिए ये healthful drink जो कि बहुत ही असरदार है ये आप अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो मेरे चैनल को subscribe कीजिए, like कीजिए, share कीजिए और bell icon को जरूर दबाईए अब मैं आपको बताती हूँ इस health drink में क्या-क्या मैंने लिया है जो कि बहुत ही असरदार होता है मैंने इस health drink में लिया है केसर मैंने दूद में इसे भीगा के रख दिया था फिर मैंने लिये हैं इसमें दो चम्मच शक्कर हमें दो चम्मच ले लेना है फिर उसके बाद मैंने लिया है जैफल फिर मैंने लिया है कुछ dry fruits किसमिस लिये हैं और बदाम लिये हैं और vanilla essence लिये है वेनेलिया एसेंस जो है अप्शनल है चाहे तो आप इसे ले सकते हैं या इसकिप कर सकते हैं और फिर मैंने लिया है यहाँ पास एक ग्लास दूद जो की दूद हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा दहता है इससे बच्चों की भूग बहुत जादा बढ़ती है अगर इस हेल्थ ड्रिंग को आप बच्चों को देती हैं तो इसमें उनकी भूग बढ़ेगी और वो खाने में इंट्रेस्ट लेंगे तो चलिए फ्रेंड्स मैं आप लोगों को आज ए हेल्थ ड्रिंग बनाना बताती हूँ ये देखिए फ्रेंड्स मैंने यहां चार ड्राइफ फ्रूट को ले लिये हैं अब इसे हमें क्या करना है मैंने इसे भीगा के रग दिया था अब हम इसके छिलके निकाल लेंगे तो चलिए फ्रेंड्स मैं इसके छिलके को निकाल लेती हूँ यह मैंसे इसली निकल जाता है यहमें ऐसे छिल लेने है यह मैने जो मेरे बदाम थे उसे मैंने छिल लिया है आप भी इसे छिल के ही डालना अब इसे मैं छोटे-छोटे चक्कू से मैं इसे काट लूगी आप चाहिए तो खड़ा भी डाल सकते हो इसमें ज़्यादा के तयार हो जाती है और बच्चों को बेहत पसंद आती है मैं दो बदाम इसमें काट के डालूंगी यह देखिए मैं आपको दिखाती हूँ और सेम में इसमें करूंगी दो बदाम मैंने इसमें डाला है आप भी इसी तरीके से डालिए यह बहुत ही अच्छी होती है जिस बच अब मैं यहां प्पांस लूँगी किशमिश, किशमिश को ऐसी ही डालूँगी। मैं ऐसी ही डालूँगी तो आप दो गहंते से मैं दो डईना है eh अगर और भी पिष्टा वगरा डालना चाहें, तो वो आप डाल सकते हैं, यह optional है, लेकिन बदाम इसके लिए बेहर जरूरी होते हैं, बदाम इसलिए जरूरी होते हैं, क्योंकि जो बच्चे का पेट गर्म हो जाता है, उसे ठंडा करता है, इसलिए यह बहुत जरूरी होता ह हैं, बदाम को डालना, यह मैंने आपको दिखाये थे, जो मैंने इसमें चौप कर लिए, फाइनली, अब मैं इसमें डालूंगे, फ्रेंड्स, दो बूंत केसर के, यह दो बूंत केसर बहुत ही अच्छा होता है, इसके खुश्बू बहुत ही अच्छे से आती है, उसके बा तो मैं दोनों गिलास में सिर्फ एक एक चम्मा शक्कर ही डालूँगी, क्योंकि ज़्यादा मीठी अच्छी नहीं लगती फ्रेंड्स, और यह ज़्यादा मीठी होती नहीं, बहुत लाइट ही बनती है, और बच्चों को बेहत पसंद आती है, और मैंने यहां लिया है वेनिला एसेंस, यह आपको मार्केट में इसली मिल जाएगी, यह मेरा डालने का रीज़न यह रहता है, अगर ना हो तो आप कोई बात नहीं, मट डालिएगा, अग यह मेरे पास अभी अवलेबल है, और इसका टेस्ट बहुत ही प्यारा रहता है, जिसे बच्चे कभी कभी दूद को फ्लेवर के कारण ही अच्छे से पी जाते हैं, और ड्रिंक बनाने में पांच मिनट से ज़्यादा समय नहीं लगता है, अब देखिए फ्रेंट्स मैं इसमें थोड़ा थोड़ा वेनिला का एसेंस डाल दूँगे, यह हमें यह डाल लेने है, उसके बाद मैं यहा अच्छा प्याना सा कलर यहां बन के आ रहा है, यह बहुत ही अच्छी होती है और खास कर बच्चों के पेट के लिए ज़्यादा अच्छी होती है, और इसे भूख काफी मात्रा में बढ़ जाती है बच्चों की, आपके ड्रिंक को जरूर ट्राइ कीजिए और मुझे कमें आपके बच्चों क्या आपके बच्चे सही टाइम में खाना खाते हैं की नहीं खाते हैं यह देखिए इसका कलर यह बहुत प्यार आता है और बच्चे आज छोटे बच्चे लोग उसी चीज को देखते हैं जिसने फ्लेवर हो कलर हो वो उनको बहुत ही अच्छी लगती है तो बच्चे को इस तरीके से ड्रिंक बना के देंगे आप लोग तो उन्हें बहुत पसंद आगी देखी आपको इसी तरीके से उसे फूर एक मॉर्निंग में दे दीजिएगा और एक इंग्निंग में यह दो टाइम आप शुबा शाम बच्चों को दे सकते हैं और बच्चे बिलकुल फटा फट इसे फिनिज भी कर लेंगे क्योंकि यह बहुत हेल्फूल ड्रिंक है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और बैल आइकन को जरूर दबाईए ताकि मैं हैल्फूल वीडियो आप के लिए लेके आती रहूं जिसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो चलिए फ्रेंट यह वीडियो मेरी कैसे लगी आप मुझे कमेंट्स करके जरूर बताईएगा